तो आज के current affairs के सत्र पे मैं आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण current affairs लेकर आया हूं, जो आपके एग्जाम हॉल में, आपकी परीक्षा में ये current affairs आपको देखने को मिलेंगे। दिन प्रतिदिन के स्तर पे आप सभी वो current affairs के टॉपिक पढ़ रहे हैं जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट रिस्पेक्टेड है, वही टॉपिक लेकर के मैं आप सभी के साथ चल रहा हूं। आप देख रहे होंगे सोलर पैनल है, सभी जानते हैं, ठीक है, ये सोलर पैनल है, देख रहे हैं, ये सोलर पैनल है। सौर ऊर्जा को लेकर हम बहुत तेजी से काम कर रहे हैं। भारत सरकार की बहुत बड़ी जो है योजना है कि सोलर एनर्जी पे भारत बहुत बड़े स्तर का काम करे। तो एक संस्था है India brand equity foundation, IBEF, ठीक है, एक संस्था है आपकी IBEF, इसका फुल फॉर्म है India ब्रांड इक्विटी फाउंडेशन। इसके द्वारा अप्रैल 2023 में एक रिपोर्ट प्रकाशित की गई और इस रिपोर्ट में बताया गया कि भारत 2026 तक दुनिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा का उत्पादक देश बन जाएगा। ठीक है, भारत क्या बन जाएगा? सौर ऊर्जा के क्षेत्र में, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में 2026 तक दूसरा सबसे बड़ा, सबसे बड़ा उत्पादक। अब देखो हम लोग अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की ओर जा रहे हैं, जिसमें से सोलर एनर्जी सबसे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैं तो कहता हूं भारत सरकार को एक काम और करना चाहिए। भारत सरकार गैस सिलेंडर दे रही है, भारत सरकार जो है सब सब्सिडी दे रही है, भारत सरकार को सब्सिडी सोलर में और देना चाहिए और हर घर के लिए सोलर, जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना दे रही है, सब कुछ दे रही है। तो अब नया जो पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है भारत का, उसमें सोलर को भी कंपलसरी कर देना चाहिए। कुछ लोग तो देखो खुद ही लगवा लेंगे जो सक्षम है, ठीक है, लेकिन जो गरीबी रेखा के नीचे हैं, निम्न आय वर्ग से हैं, सब जगह सोलर पहुंचा देना चाहिए। वैसे इस दिशा में काम भी हो रहा है, लेकिन यदि घर घर सोलर, ऐसा ही पूरा एक, एक कैंपेन चलाना चाहिए भारत सरकार को कि हर घर सोलर, घर घर सोलर। तो हर घर सोलर के लिए सरकार को सब्सिडी देनी पड़ेगी, टेक्नोलॉजी और चीज़ों को उपलब्ध कराना पड़ेगा, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में जो है भारत के लोगों को जागरूक करना पड़ेगा। तो सोलर एनर्जी आ जाएगी तो आप लोगों की जो है एक आत्मनिर्भरता भी आ जाएगी, घर पे खुद बिजली बन रही है, आपके क्या दिक्कत है। लेकिन यह है कि टेक्नोलॉजी थोड़ी महंगी है, इसलिए लोग इससे, तो सौर ऊर्जा उत्पादन में 2026 में भारत दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश बन जाएगा। रिपोर्ट में क्या बोला गया है कि 2020 तक में ये आपकी जो सौर ऊर्जा की उत्पादन क्षमता थी, विनिर्माण क्षमता थी, ये 10 गीगावाट थी। अब 10 गीगावाट से हम इसको 2030 तक ले जा रहे हैं, कितना? 50 गीगावाट तक। कितना ले जा रहे हैं? 50 गीगावाट तक ले जा रहे हैं। तो 2030 तक में हम अपनी सोलर एनर्जी की विनिर्माण क्षमता को बढ़ा देंगे, 50 गीगावाट तक ले जाएंगे। अब जब ये हो रहा होगा तो सोलर के क्षेत्र में बड़े स्तर पर रोजगार बढ़ेगा, सोलर एनर्जी के लेकर के बड़े स्तर पर रोजगार बढ़ेगा, ठीक है।
तीन लाख से ज्यादा लोगों को प्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा, नौ लाख से ज्यादा लोगों को अप्रत्यक्ष रोजगार मिलेगा। तो ये एक तरीके से देखिए, जब भी कोई नई तकनीकी आती है तो रोजगार सृजन की दिशा में उसका एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो नवीकरणीय ऊर्जा और राष्ट्रीय सौर मिशन जैसी पहल, एक तो एक पहल है आपकी राष्ट्रीय सौर ऊर्जा पहल, राष्ट्रीय सौर ऊर्जा पहल, ऊर्जा पहल, जब से ये पहल चालू हुई है बड़े स्तर पे नेशनल लेवल पे सोलर ग्रिड बन रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा सरकार के द्वारा घरेलू सौर विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए भी कई सारी नीतियां बनाई गई हैं, जैसे कि प्रोत्साहन नीति। सरकार ने एक, ये तो आपका नेशनल लेवल पे सौर ऊर्जा के लिए है, घरेलू के लिए प्रोत्साहन नीति है, प्रोत्साहन नीति। ये सब नीतियों के कारण से लोग क्या है, जो है सोलर एनर्जी पे बड़े स्तर पे काम कर पा रहे हैं और लोगों के द्वारा भी सोलर एनर्जी घरों पे लगाई जा रही है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा। और सरकार जो है लगातार सोलर के लिए बड़े स्तर पर जो है रोजगार सृजित करने के लिए क्या कर रही है, फंड भी मुहैया करा रही बजट में। तो एक तो ये फैक्ट याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा, आएगा। बहुत सारी भारतीय कंपनियां भी सोलर निर्माण पे, सौर ऊर्जा निर्माण पे निवेश कर रही हैं। अभी अडानी सोलर के द्वारा गुजरात में 1.2 गीगावाट का solar cell module manufacturing facility बनाई गई है। इसी प्रकार से टाटा पावर है, टाटा पावर ने भी 1.1 गीगावाट का बंगलुरु में बनाया है। तो कई सारी कंपनियां हैं, जैसे अडानी की भी एक कंपनी है अडानी सोलर। अडानी को तो पता है भारत का कोई भी काम नहीं छोड़ना है, हर काम में अडानी जी हैं, है ना। चाहे एयरपोर्ट हो, चाहे पोर्ट हो, चाहे सीमेंट हो, चाहे वो एनडीटीवी हो, चाहे जो भी हो, सब में अडानी जी को आना है। तो अडानी जी हर जगह आ चुके हैं और अच्छी बात भी है, चलो भारत में उद्योगपति बढ़ रहे हैं, उद्योगपतियों से ही हमारा देश आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो अडानी सोलर और इसके अलावा आपका टाटा पावर है, टाटा पावर, टाटा पावर के द्वारा भी 1.1 गीगावाट ये बंगलुरु में लगाया गया है, ये गुजरात में लगाया गया है। ऐसे करके बड़ी सारी एनर्जी है, ठीक है, ए, जो इनको लेकर के काम कर रही हैं। एक वारी एनर्जी है, वारी एनर्जी के द्वारा भी सोलर पे बड़े स्तर पे काम किया जा रहा है, ठीक है। तो जब ये कंपनियां और बहुत बड़ी संख्या में कंपनियां आएंगी, सोलर पैनल को लेकर बड़े-बड़े सोलर प्लांट लगेंगे, तो निश्चित तौर पे देश में सोलर उत्पादन क्षमता में दूसरा क्या पहले नंबर पे भी हम आ जाएंगे। तो एक ये ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन आपका पूछता है। अब एक रिपोर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है आपकी, ठीक है, india जस्टिस रिपोर्ट 2022। ये रिपोर्ट आ चुकी है आपकी और ये रिपोर्ट आपकी जारी करता है टाटा ट्रस्ट। कौन जारी करता है? टाटा ट्रस्ट। टाटा ट्रस्ट द्वारा जारी की जाती है india जस्टिस रिपोर्ट 2022, ठीक है। ये इसका थर्ड एडिशन है, तीसरा संस्करण है।
ये रिपोर्ट का तीसरा संस्करण है और इससे पहले 2019-2020 में इसको जारी किया गया था। अब रिपोर्ट के महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट तथ्य हैं। सबसे पहली बात, इस रिपोर्ट के द्वारा बताया गया कि 2022 तक उच्च न्यायालयों में जो है, देखो न्यायाधीशों की संख्या हर साल जो है एक रहती है प्रॉपर कि कितनी न्यायाधीशों की जरूरत है भारत में, और हाई कोर्ट्स में आपको पता है कि वहां पे कोई फिक्स नहीं है कि कितने न्यायाधीश होंगे, सुप्रीम कोर्ट में तो तब भी फिक्स है। तो ऐसा बोला गया इसमें, इस रिपोर्ट में कि टोटल 1108 वकील चाहिए थे, वो न्यायाधीश चाहिए थे, यह हमारी आवश्यकता थी। लेकिन अब आप समझ सकते हैं कि हमारी न्यायपालिकाओं में आप लोगों को लगता है कि कार्य जो देर से हो रहा है उसके पीछे का कारण एक ये भी है कि जितने न्यायाधीश चाहिए उतनी संख्या में उपलब्धि नहीं है। टोटल 1108 की जगह पे 778 न्यायाधीश ही उपलब्ध हैं, ठीक है, बाकी पद खाली पड़े हैं, नियुक्ति नहीं हो पा रही है, ठीक है, तो ये कंडीशन है। अधीनस्थ न्यायालयों की इससे बुरी हालत है। ये तो हाई कोर्ट की बात कर दिया, पूरे भारत के हाई कोर्ट में 1108 न्यायाधीश चाहिए तो उनको अभी ये तो कम, मतलब ये तो एक रफली डेटा है, यदि आप देखें तो और बहुत बड़ी संख्या में जो इस समय जिस तरीके से केसेस लगातार आ रहे हैं उसमें न्यायाधीशों की संख्या बहुत ज़्यादा चाहिए, काम बहुत पेंडिंग पड़ा हुआ है न्यायाधीशों का, ठीक है। तो एक ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा, अधीनस्थ न्यायालय जितने भी हैं आपके, अधीनस्थ न्यायालयों में देखा जाए तो टोटल 24,631 न्यायाधीश चाहिए, ठीक है। लेकिन यदि आप इनकी उपस्थिति देखें कि है कितने, तो ये भी संख्या बहुत कम है, 19,288 के आसपास न्यायाधीश हैं। तो पद खाली पड़े हुए हैं और इन पे जो है नियुक्ति बहुत तेजी से करनी होगी और ताकि जो है यहाँ पे काम किया जा सके, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिएगा, सबसे ज्यादा केस कहां पर, किस कोर्ट में सबसे ज्यादा केस पड़े हुए हैं। हाई कोर्ट की यदि बात करें, उच्च न्यायालय स्तर की बात करें, तो सबसे ज्यादा केस जो है पड़े हुए हैं आपके उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में अभी 11 साल पुराने केस भी पड़े हुए हैं, ये कंडीशन है। औसतन बात कर रहे हैं, औसतन 11 साल पुराने केस भी आपके पड़े हुए हैं, ठीक है। सभी लोग समझेंगे इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। जब कभी भी न्यायपालिका को लेकर के, न्यायपालिका सुधार को लेकर के क्वेश्चन आता है, कुछ भी आता है, आप मेंस में भी लिख सकते हो जितने फैक्ट बता रहा हूँ। एक तो न्यायाधीशों की संख्या में कमी है, जितनी चाहिए उतने है नहीं। वैसे ये भी जो है एक एस्टिमेटेड डेटा है, लेकिन इसमें भी संख्या, ये तो ये है, इनकी संख्या भी बढ़नी चाहिए, ठीक है। दूसरा, केस पेंडेंसी बहुत ज़्यादा है, यूपी में सबसे ज़्यादा है केस पेंडेंसी, ठीक है। यूपी के बाद पश्चिम बंगाल की स्थिति है, पश्चिम बंगाल में केस जो है यहाँ पे भी दूसरे नंबर पे पश्चिम बंगाल है, ठीक है। यूपी में लगभग साढ़े ग्यारह साल पुराने केस अभी तक पड़े हुए हैं, यहाँ पे पश्चिम बंगाल में दस साल पुराने केस पड़े हुए हैं। सबसे कम है आपकी त्रिपुरा। त्रिपुरा की जो कोर्ट है, अभी त्रिपुरा की कोर्ट नई भी बनी थी, इससे पहले सब गुवाहाटी हाई कोर्ट से जुड़े थे, लेकिन अब नई कोर्ट बन गई है। त्रिपुरा में सबसे कम पेंडेंसी है, एक साल पुराने केस है यहाँ पे त्रिपुरा में, ठीक है। त्रिपुरा के बाद सिक्किम है, फिर मेघालय है, इसके बाद सिक्किम है, और फिर मेघालय। नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं जहां आबादी भी बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो सबसे कम में त्रिपुरा है, सबसे ज़्यादा में उत्तर प्रदेश है हमारा। सबसे ज़्यादा आबादी है तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे मामले होते हैं आपके, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है। क्लियर है, स्पष्ट है। तो इसलिए लंबित मामले की संख्या जो है वो बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, ये भी ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके अलावा एक आपका होता है सीसीआर। सीसीआर, सीसीआर क्या है आपका? सीसीआर, सीसीआर को बोलते हैं केस क्लियरेंस रेट, कि किस कोर्ट का केस क्लियरेंस रेट कितना है, है ना। मतलब एक वर्ष में कुल कितने केस दर्ज किए गए हैं और उन मामलों में से कितने को निपटाया गया है। मतलब कि जैसे मान लीजिए एक वर्ष में कहीं पे 100 केस दर्ज किए गए हैं और उनमें से लगभग 50 ही निपटाए गए हैं, तो इसको बोलते हैं सीसीआर, मतलब 50% केस ही आपके निपटाए गए हैं, ठीक है। तो सीसीआर की बात करें कि किस कोर्ट का सीसीआर बहुत अच्छा है, मतलब जहां पे केस जो है जितने दर्ज हो रहे हैं उतनी तेजी से उनको निपटाया जा रहा है, तो सबसे अच्छा सीसीआर है केरल का। केरल का, केरल का सीसीआर सबसे ज्यादा है, मतलब जहां पे केस हर साल जो दर्ज हो रहे हैं उनको बहुत तेजी से निपटाने का काम भी किया जा रहा है। दूसरे नंबर पे है उड़ीसा का, उड़ीसा, उड़ीसा कोर्ट जो हाई कोर्ट है, और तीसरा है राजस्थान का, राजस्थान का, मतलब यहाँ पे काम बहुत गति से होता है। Kerala high court, Orissa high court और राजस्थान हाई कोर्ट। इसके बाद आपका बॉम्बे है, इनका जो है मतलब एक तरीके से देखें तो सीसीआर बहुत अच्छा है, ठीक है, ध्यान रखना है, सीसीआर बहुत अच्छा है। नहीं, यहाँ पे केरल और उड़ीसा के बाद राजस्थान का सबसे कम है, माफ करिएगा, यहाँ पे राजस्थान सबसे ज्यादा लिख दिया मैंने, ये तो सीसीआर सबसे ज्यादा है, केरल उड़ीसा। सबसे कम किसका है? राजस्थान का, राजस्थान का सबसे कम है, ठीक है। और दूसरे नंबर पे बॉम्बे है, इनका सीसीआर सबसे कम है, जहां पे केस जो है जो दर्ज हो रहे हैं उनको निपटाने की जो केस क्लियरेंस रेट है वो काफी कम है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखना है कि जो है बहुत तेजी से केस निपटाने का काम जो है न्याय वितरण की बात जब यहाँ पे कि न्याय वितरण करने वाले शीर्ष आठ राज्य कौन से हैं जहां पे सबसे तेजी से जस्टिस मिलता है, तो न्याय वितरण करने में सबसे नंबर एक स्टेट है कर्नाटक, ठीक है। सबका स्कोर पैरामीटर्स बनाए गए, उन पैरामीटर्स में सभी को जो है तो न्याय वितरण करने में, न्याय वितरण में, न्याय वितरण नंबर एक है कर्नाटक, फिर है आपका तमिलनाडु, फिर है नंबर दो आपका तमिलनाडु, और नंबर तीन है आपका यहाँ पे तेलंगाना, साउथ के स्टेट हैं सारे, ठीक है, न्याय वितरण में टॉप थ्री स्टेट आपके कौन कौन से हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना, फिर गुजरात है, फिर आंध्र प्रदेश है। टॉप थ्री कम से कम याद रखिए आप लोग, ठीक है। तो न्याय वितरण के मामले में एक करोड़ की आबादी वाले में 18 प्रमुख मध्यम आकार के राज्यों में कर्नाटक पहले नंबर पे, तमिलनाडु दूसरे नंबर पे, तेलंगाना तीसरे नंबर, हमारा यूपी अठारहवें नंबर पे है, उत्तर प्रदेश अठारहवें नंबर पे, ठीक है। तो न्याय वितरण के मामले में भी हम बहुत पीछे हैं, समझ सकते हैं आप, ठीक है। और एक करोड़ से कम आबादी वाले भी हैं। देखो दो कैटेगरी बनाई गई है न्याय वितरण के मामले में, एक तो बनाई गई एक करोड़ से अधिक आबादी, ठीक है, एक करोड़ से अधिक आबादी वाले स्टेट, तो इसमें से आपके 18 स्टेट है टोटल, 18 में से नंबर एक में कर्नाटक है, फिर आपका तमिलनाडु है, फिर ये है, ठीक है। और फिर एक है एक करोड़ से कम, तो एक करोड़ से कम में आपका सात स्टेट आते हैं टोटल इसमें, जिसमें से सिक्किम है आपका, सिक्किम नंबर एक है न्याय वितरण के मामले में। तो ये india जस्टिस रिपोर्ट है। अब देखो इसमें क्या क्या पॉइंट मैंने आपको बताए। पहला पॉइंट बताया कि भाई न्यायाधीश हाई कोर्ट में इतने होने चाहिए, 1108 है 778। लोअर कोर्ट अधीनस्थ न्यायालयों में 24,631 होने चाहिए, हैं 19,288। तो एक तो न्यायाधीश कम है, अब न्यायाधीश कम है तो ये बड़ी बुरी स्थिति है। इसके बाद सीसीआर की बात हुई कि भाई सीसीआर कैसा है, तो सीसीआर के बारे में मैंने बताया कि सबसे अच्छा है केरल का और उड़ीसा का, सबसे बुरा है राजस्थान और बॉम्बे का, ठीक है। इसके बाद कहाँ पे केस जो है आपके जो केस निपटान को लेकर के यहाँ पे यूपी में सबसे ज़्यादा केस पेंडेंसी है, फिर पश्चिम बंगाल में सबसे कम केस पेंडेंसी त्रिपुरा में है, सिक्किम में, मेघालय में, यहाँ पे 11 साल पुराने मामले भी पड़े हुए हैं। तो आप समझ सकते हो कि स्थिति क्या है, न्याय डिले हो रहा है बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे न्याय वितरण के मामले पे नंबर एक पे कर्नाटक, नंबर दो पे तमिलनाडु, नंबर तीन पे तेलंगाना और छोटे राज्यों में सिक्किम नंबर एक पे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। हाँ, तो मैं पढ़ा रहा था आपको सीसीआर के बारे में बता रहा था, केस क्लियरेंस रेट के बारे में बात कर रहा था। देखो केस क्लियरेंस रेट क्या है, एक वर्ष में कुल दर्ज किए गए मामलों में से निपटाए गए मामलों की कुल संख्या का अनुपात। एक बार लिख लो, सीसीआर लिखना हो तो। एक वर्ष में कितने केस आपके दर्ज किए गए, मान लीजिए किसी कोर्ट में 100 केस दर्ज किए गए एक साल में, निपटाए कितने गए 85, तो 50% केस क्लियरेंस रेट है वहां का, ठीक है। तो यही है कि लंबित मामलों की संख्या कितनी है, उसी का एक अनुपात है, रेशियो है, ठीक है। सीसीआर ध्यान रखिएगा। और सीसीआर कई बार 100 से ज्यादा जिसका है उसका मतलब है कि लंबित मामलों की संख्या कम हो रही है।
ठीक है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये india जस्टिस रिपोर्ट में पढ़ा रहा था आपको। इसमें पहले तो मैंने बताया कि देखो हाई कोर्ट में 1108 चाहिए, हैं 778 ही। जो लोअर कोर्ट है आपकी अधीनस्थ न्यायालय, यहाँ पे चौबीस सौ, चौबीस हजार छह सौ इकतीस न्यायाधीश चाहिए, है उन्नीस हजार दो सौ अट्ठाईस ही। ठीक है, तो ये इस तरीके से यहाँ पे मैंने बताया। फिर मैंने बताया केस पेंडेंसी सबसे ज्यादा कहाँ है, यूपी में, पश्चिम बंगाल में दूसरे नंबर पे। सबसे कम कहाँ है, त्रिपुरा में, सिक्किम में सबसे कम है। ठीक है, इसके बाद जो है आपको मैंने ये बताया कि न्याय वितरण की बात करें तो न्याय वितरण में नंबर एक में कर्नाटक है, फिर तमिलनाडु है, फिर तेलंगाना है। ठीक है, और हमने सीसीआर की बात भी, केस क्लियरेंस रेट की सबसे अच्छा है आपका केरल का, फिर उड़ीसा का, सबसे कम किसका है, राजस्थान का, बॉम्बे का। ठीक है, और ये टाटा ट्रस्ट के द्वारा india जस्टिस रिपोर्ट जो है आपकी 2022 की जारी की गई है। शायद मेरे ख्याल से सारे पॉइंट क्लियर हो गए सभी के। एक बार बताएँ क्या ये वाला टॉपिक आपका क्लियर हो गया? ठीक है, ये टॉपिक आपका क्लियर हो गया। एक चीज और ध्यान रखिएगा, जेलों में कैदियों की वृद्धि की बात करें तो कैदियों की संख्या में वृद्धि भी हो रही है, मतलब लगातार जो है, आ, स-, जो है अभी बहुत सारे कैदी ऐसे हैं जो अंडर ट्रायल है। देखो दो चीजें होती है, एक तो होती है जुडिशियल कस्टडी, एक होती है पुलिस कस्टडी। जुडिशियल कस्टडी में क्या होता है, जब कभी कोई केस होता है, मान लीजिए किसी के ऊपर केस होने के बाद जब उसको मजिस्ट्रेट के सामने ले जाते हैं, न्यायालय के सामने ले जाते हैं, तो वहां पर उनके ऊपर होता है कि या तो आपको पुलिस कस्टडी में दे दें, पुलिस कई बार अपनी कस्टडी में मांगती है, जैसे अभी अतीक अहमद मामले में था कि पुलिस कस्टडी में अतीक अहमद को दे दिया गया। दूसरा तरीका होता है कि ज-, जब, अ, जुडिशरी को लगता है कि भाई इसको जुडिशियल कस्टडी में लेना चाहिए, तो जब जुडिशियल कस्टडी में लेते हैं तो फिर उसके लिए जेल आपको भेज दिया जाता है। जो जेलें होती हैं, जब न्यायपालिका सजा सुनाती है तो सब जुडिशियल कस्टडी के अंतर्गत आता है, या फिर कुछ समय के लिए जेल भेज दिया जाता है, फिर ट्रायल चलता रहता है। पुलिस वाले जेल से लेकर के आपको कोर्ट लेकर के आते हैं, फिर कोर्ट से फिर आप जेल जाते हैं, फिर तो पुलिस का एक काम होता है, एक तरीके से पूरा के कोऑर्डिनेशन बना हुआ है आपका, जेलों से पुलिस और जो है न्यायपालिका, ये जुड़ी हुई आपकी। तो 2021 में जेलों में कैदियों की संख्या लगातार बढ़ रही है, 10.8%, ये कोई अच्छी बात नहीं है, अपराध की प्रवृत्ति भी बढ़ रही है। और साथ ही कैदियों, अ, कैदियों की संख्या में वृद्धि होने के साथ अंडर ट्रायल कैदी भी बहुत है, 77% कैदी जो है अंडर ट्रायल हैं, जिनका अभी केस पता नहीं चला है कि उनका, उन्होंने अपराध क्या किया था। ठीक है, अभी उनका अपराध तय नहीं हुआ है, उनको सजा नहीं मिली है। ये सोचिए एक बहुत बड़ा मामला है, लोगों के ऊपर बहुत सारे केस दर्ज हो जाते हैं, फिर इसके बाद वो न्यायपालिका के जो ये जस्टिस डिले है, मतलब 11-11 साल पुराने मामले अभी यूपी में पड़े हुए हैं, 9 साल 10 साल पुराने मामले पश्चिम बंगाल में पड़े हुए हैं, हर कोर्ट की यही स्थिति है। तो लोग जो है जुडिशियल कस्टडी में पड़े हुए हैं, ऐसी कंडीशन भी है।
ठीक है, तो एक तो ये है। दूसरा, देश के उच्च न्यायालय और जिला न्यायालयों में ये india जस्टिस रिपोर्ट बहुत जरूरी है, ध्यान रखना, ये रिपोर्ट आप अपने साथ जोड़ लीजिएगा। तो अभी देखो कैदियों की संख्या बढ़ रही है लगातार, 77% कैदी आपके कितने हैं, 77% कैदी आपके अंडर ट्रायल हैं, जिनका, जिनके ऊपर अभी कोई अभियोग तय नहीं हुआ है कि उनको कौन सी सजा होगी, क्या होगा। दूसरा, देश के जो हाई कोर्ट हैं और जो लोअर कोर्ट हैं आपके, आपको पता है एक हायरार्की बनी हुई है हमारी। हायरार्की कैसे बनी हुई है, जिसमें सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट बना है, फिर इसके बाद हमारे देश के सभी राज्यों में हाई कोर्ट्स हैं और फिर लोअर कोर्ट्स हैं आपके, अधीनस्थ न्यायालय हैं। ठीक है, अब जो लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट में है, यदि हम दोनों को देखें तो टोटल पांच करोड़ चार दशमलव नौ करोड़ केस लंबित हैं आपके, बहुत बड़ी संख्या होती है, 4.9 करोड़ केस लंबित हैं आपके, ये भी दिमाग में ध्यान रखिएगा। ठीक है, एक, एक और डेटा आपको बताता हूं, इसको वुमन, वुमन एम्पावरमेंट में यूज कर लेना, महिला सशक्तिकरण में यूज कर लेना। वर्ष 2020 से 2022 तक में हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट में महिलाओं की संख्या बढ़ी है, मतलब जज के तौर पे लगभग 2% महिलाओं की संख्या में वृद्धि हुई है। और जिला अदालत स्तर की बात करें तो जल-, जजों की संख्या लगभग 35% महिला जज हैं। जिला स्तर पर महिला जजों की संख्या 35% है लोअर कोर्ट के स्तर पर, और हाई कोर्ट के स्तर पर लगभग 2020 से 22 में 2% संख्या बढ़ी है। तो अब आपको पता है कि नारी शक्ति, महिलाएं, बच्चियां, इस बार यूपी पीसीएस में टॉप 8 में महिलाएं बच्चियां ही थी, है ना, पहली टॉपर, दूसरी टॉपर, तीसरी टॉपर, चौथी टॉपर, तो अब हर जगह तो टॉपर ही हैं। आरजीएस का एग्जाम होता है या हाई कोर्ट के एग्जाम जो होते हैं या फिर जहाँ पे जुडिशियल एग्जाम होते हैं, हर जगह बच्चियां बहुत अच्छा परफॉर्म करती हैं। ठीक है, तो आप लोग भी पढ़ो, पढ़ाई पे ध्यान दो। ठीक है, तो महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ा है इस रिपोर्ट में, ये भी बताया गया है। ठीक है, चलिए, ये आपका जो है ये रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट में आपको ध्यान रखना है, इस रिपोर्ट में ये सब चीजें बताई गई हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि न्याय प्रणाली के चार प्रमुख स्तंभ हैं आपके, पहला है पुलिस, दूसरी है जेल, तीसरी है न्यायपालिका और चौथा है कानूनी सहायता। ठीक है, चार स्तंभ होते हैं किसी भी न्याय प्रणाली के, चार स्तंभ हैं न्याय प्रणाली के, चार स्तंभ हैं आपके। पहला है तो पुलिस है, पुलिस है। दूसरे नंबर पे आपका जेल है, जुडिशियल जेलों में कैदी रहते हैं। जेल आपको पता है कि जेल भेजा जाता है जब अभियोग तय हो जाता है।
एक करोड़ से कम आबादी वाले में बच्चों है सिक्किम आपका नंबर एक, नंबर एक सिक्किम है, ठीक है। एक करोड़ से कम आबादी वालों में नंबर एक में सिक्किम है, ठीक है। सिक्किम के बाद अरुणाचल प्रदेश है, फिर त्रिपुरा है, ठीक, ये आप लिख लो यदि रह गया है तो। और एक करोड़ से ऊपर की आबादी में कर्नाटक, तेलंगाना, वो तमिलनाडु और तेलंगाना, तीन स्टेट मैंने ये बताए आपको, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चार स्तंभों में पहले जे पुलिस है, फिर जेल है, फिर न्यायपालिका है, न्यायपालिका, अब और भी हो सकती हैं देखो संस्थाएं। और तीसरी है लीगल जो आपकी एड है या कानूनी सहायता है, कानूनी सहायता, वकील का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि वकील ही है जो आपको कानूनी सहायता प्रदान करता है। बहुत सारी संस्थाएं भी हैं जो कानूनी सहायता प्रदान करती हैं, बहुत सारी कानूनी सहायता सेवा प्राधिकरण है आपके राज्य स्तर पर भी है, नालसा हो गया नेशनल लेवल पे आपका, तो राज्य कानूनी सहायता सेवा प्राधिकरण है, और बहुत सारे जो है प्राधिकरण आपके हैं। तो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट आपकी है, ठीक है। इस रिपोर्ट में बहुत सारी चीज़ों को लेकर के ये चर्चा थी, आपको इसको ध्यान रखना है। क्लियर है, स्पष्ट है। चलिए अब चलते हैं अगली एक बहुत इंपॉर्टेंट यात्रा पे, और ये यात्रा की है जापान के प्रधानमंत्री में। अभी जापान के प्रधानमंत्री आए थे, ठीक है, कब आए थे? 19 से 20 मार्च को, 19 से 20 मार्च। जापान से भारत के बहुत अच्छे नाते हैं और इनका नाम है फुमियो किशिदा। क्या नाम है इनका? जापान के प्रधानमंत्री का फुमियो किशिदा। किशिदा। हेडिंग आपको डाल लेना है, जापान के प्रधानमंत्री की भारत यात्रा। तो अक्टूबर 2021 में फुमियो किशिदा जो है जापान के प्रधानमंत्री बने थे। आपको पता है उसी समय शिंजो आबे को जो है आ, आ, गोली मार के हत्या कर दी गई थी, जापानी पूर्व प्रधानमंत्री जो थे, एक चुनावी यात्रा के दौरान ही। तो जापान के प्रधानमंत्री बनने के बाद इनकी पहली विदेश यात्रा थी और पहली विदेश यात्रा इन्होंने भारत के साथ की, ये बहुत बड़ी बात है। पहली विदेश यात्रा फुमियो किशिदा की और उसमें से इन्होंने भारत को चुना। तो 19 से 20 मार्च 2023 को ये भारत आए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो है चौदहवें भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन में, तो ये एक वार्षिक शिखर सम्मेलन भी था, चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन था। उस शिखर सम्मेलन में दोनों देश एक दूसरे के साथ जुड़े, ठीक है, एक दूसरे के साथ जो है बैठ करके डिस्कशन किया कई सारे मुद्दों को लेकर के। अब पता है कि जापान जो है ना भारत में बहुत सारा निवेश कर रहा है, भारत और जापान वैश्विक रणनीतिक साझेदारी के साथ जुड़े हुए हैं। तो बस वही बातें, शांति की बात कर रहे हैं, स्थिरता की बात कर रहे हैं, समृद्धि की बात कर रहे हैं, हिंद प्रशांत क्षेत्र के डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं। तो दोनों प्रधानमंत्रियों के बीच में वार्षिक शिखर वार्ता में कई सारे मुद्दों पर हस्ताक्षर किए गए। अब हस्ताक्षर कहीं पर भी हो, दो चार छह मामले ही होते हैं। एक तो रक्षा है, रक्षा उपकरणों को लेकर के आपस में हो सकता है, प्रौद्योगिकी सहयोग को लेकर हो सकता है, व्यापार को लेकर हो सकता है, स्वास्थ्य को लेकर हो सकता है, डिजिटल साझेदारी को लेकर हो सकता है, विचारों के आदान प्रदान को लेकर हो सकता है। तो ये जो है आपका तो देखिए अब तो जापान के साथ हमारी विशेष रणनीतिक और वैश्विक साझेदारी का स्तर है, मतलब दोनों देश एक दूसरे के साथ विशेष साझेदारी और रणनीतिक स्तर के लेवल पे जो है एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करते हैं। तो जापान के साथ जो है कई सारे मुद्दों पर यहाँ पे सिग्नेचर हुए, बात हुई, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जो है आ, जापान आपको पता होगा पिछले साल लगभग जापान के द्वारा जापान के द्वारा तीन लाख बीस हजार करोड़ रुपए का निवेश किया गया था भारत में। ये सोचिए अपने आप में बहुत बड़ी बात है, है ना। भारत में पांच लाख करोड़ येन का इन्होंने क्या किया है, इन्वेस्टमेंट किया है। तो इतने सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं भारत के, ये सारे जापान के सहयोग से चल रहे हैं। चाहे वो Mumbai Ahmedabad high speed bullet rail परियोजना है ना आपकी, मुंबई से लेके अहमदाबाद तक, वो आपका कौन बना रहा है, जापान ही बना रहा है। ये भारत की पहली रीजनल रेल है, जापान बना रहा है। भारत की मेट्रो रेल डेवलपमेंट में जापान लगा हुआ है। भारत की बड़ी बड़ी सड़कों को बनाने में जापान लगा हुआ है। तो जापान भारत को जो है सबसे बड़े सहयोगी देश के तौर पे है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और ये 2023 को भारत और जापान मिल करके टूरिज्म एक्सचेंज वर्ष के तौर पे भी मना रहे हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। और ये क्वेश्चन मान लीजिए पूछ ले आपसे, ठीक है। तो एक तो इस शिखर वार्ता में जो हमारा कॉरिडोर बुलेट ट्रेन बनना है, Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor जिसको हम बोलते हैं, तो वो पूरा जापान ही उस पर इन्वेस्ट कर रहा है, जापान ही उसे बना रहा है, ठीक है। तो अभी जापान ने काफी पैसा दिया है भारत को, सौ अरब येन दिया है अभी इसी दौरान, ठीक है। और अठारह हजार करोड़ रुपए फिर से वो दे रहा है, चौथी बार पैसा दे रहा है ये मुंबई अहमदाबाद इकोनॉमिक कॉरिडोर पे, ठीक है। गोलगप्पे खाने के लिए भी बिल्कुल सही कह रहे हैं, गोलगप्पे भी खा के गए हैं ये, ठीक है, आपने देखा होगा। तो देखो ये डिप्लोमेसी के बहुत सारे रूप हैं। आपको क्या लगता है एक गोलगप्पे खाने का मतलब क्या है? अंतर्राष्ट्रीयकरण हो गया गोलगप्पे का। आज आप देखिए आपके यहाँ पे चाइना के फूड घरों पे पड़े हैं, है ना। मतलब आपको अपने देश के भोजन का भी अंतर्राष्ट्रीयकरण करना है। प्रधानमंत्री जी बहुत सूझबूझ के साथ काम कर रहे हैं, आप ये मत सोचिए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गोलगप्पा फेमस हो गया तो क्या इससे बड़ी बात क्या है, समोसा फेमस हो जाए। जो भारत की डिशेज हैं वो तो पूरा विश्व भी खाए ना भाई, हम तो खा रहे हैं सबका भोजन, तो हमारी डिशेज भी तो फेमस हो। तो यहाँ गोलगप्पा ऐसे नहीं पिलाया गया है, गोलगप्पे का अंतर्राष्ट्रीयकरण हुआ है। ये बहुत मतलब बेसिक बेसिक चीजें हैं, आप सभी समझते हैं कोई भी चीज ये सिंबॉलिक होती है और फिर उसका रूप बहुत बड़ा होता है, ठीक है। और बड़े स्तर पे लोग जापानीज भी सीख रहे हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। देखिए विकास सिंह जी ऐसा नहीं है, जापान को आप समझ नहीं रहे, जापान वर्ल्ड में एक सुपर पावर है, वर्ल्ड का सबसे पावरफुल सबसे पावरफुल वर्ल्ड का पासपोर्ट है जापान का, वर्ल्ड का सबसे बेस्ट टूरिज्म कंट्रीज है ये, ठीक है। आज के जापान के पास खुद नहीं है कुछ अपना, ना तो इनके पास एक समय ऐसा था जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन करना था, जापान औद्योगिक क्रांति करना, ना तो जापान के पास खुद का पूंजी थी, कैपिटल थी, ना तो कच्चा माल था, ना तो जापान के पास श्रम था, सब कुछ इंपोर्ट किया इन्होंने और आज वर्ल्ड की सुपर पावर के तौर पे है। जी सेवन में है ये कंट्री, विकासशील देश, एशिया का डेवलप्ड कंट्री है, चाइना के बगल में बैठा है, उत्तर कोरिया के बगल में बैठा है, है ना, और रिंग ऑफ फायर में बैठा हुआ है, प्रशांत क्षेत्र में जहां पे भूकंप ही भूकंप है, लेकिन मेहनती है, परिश्रमी है, विजनरी है, तो इसलिए जापान से विश्व में बहुत बड़े स्तर पे पैसा निवेश कर रखा है जापान ने। आपको शायद पता नहीं हो, जो यूनाइटेड नेशन के खर्चे होते हैं ना, उनमें से जापान का बहुत बड़ा योगदान है। वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ में जापान का बहुत पैसा लगा हुआ है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दोनों देशों के बीच में आर्थिक समझौते बड़े सारे हुए हैं। मुंबई अहमदाबाद इकोनॉमिक कॉरिडोर को लेकर के काफी सारा इन्वेस्टमेंट जापान फिर से करके गया है, ठीक है। चलिए अब एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, अगली न्यूज है आपकी, हाँ जापानीज पीएम हो गए, ठीक है। ये याद रखिएगा, इनका नाम मान लो पूछ लेता है क्योंकि अभी चेंज हुए हैं ना ये। ये देखिए हम आ गए चाय बागान में। मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो शूट करके लाया था, अभी तक पब्लिश नहीं कर पाया हूँ, और वो मैं लेकर आया था आपका जाप, ये जो टी बागान क्षेत्र है उसका जो है भारत दर्शन का वीडियो था, बड़ा शानदार मनोरम दृश्य था। तो ये तो हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय है। हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपीय आयोग के द्वारा जीआई टैग प्रदान किया गया है, ठीक है। यूरोपीय आयोग जो यूरोपीय यूनियन है उसका खुद का एक आयोग है जिसको हम यूरोपीय आयोग कहते हैं। तो भारत की कांगड़ा चाय के लिए उन्होंने क्या दिया है, जीआई टैग दिया है। क्या दिया है, जीआई टैग। किसके द्वारा दिया गया है, यूरोपीय आयोग के द्वारा। आयोग किसको दिया गया है, कांगड़ा चाय को। कांगड़ा चाय को। वीडियो मैं आप लोगों के लिए जल्द ही ला रहा हूँ, वो वाला वीडियो मैं शूट करके आपको लाऊंगा। उससे मैंने भारत की सारी चाय प्रदेश और बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई हैं, टॉपिक उससे बहुत अच्छे से कवर किया है। वो बस थोड़ा एडिटिंग का पार्ट है, और वो चूंकि देखो मैं सारा काम खुद ही करता हूँ, एडिटिंग भी मैं ही करता हूँ <laughs> तो अभी उसमें बहुत सारा कुछ कंटेंट है जो मुझे एक बार देखना है और देख करके उसमें कुछ ऐड ऑन करके फिर आपको देना है। तो भारत दर्शन में करना पड़ता है क्योंकि वहाँ पे मल्टीपल सूट हो जाते हैं, दस पंद्रह सूट हो गए, कुछ ऐसा लगता है कि नहीं चाहिए तो हटाना भी पड़ता है। वो बीस पंद्रह पंद्रह पच्चीस मिनट का वीडियो आपको देना होता है, वो कम से कम दो से तीन घंटे का एक सूट होता है, फिर उसको एडिट करके हटाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये आपको पता है यूरोपीय आयोग के द्वारा क्या किया गया है, ठीक है। ग्यारह अप्रैल 2023 से लागू हो गया है आपका, कांगड़ा को जीआई टैग दिया गया है अप्रैल 2023 से।
ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन आपका बन सकता है, ठीक है, ध्यान रखना है। और इससे क्या होता है, देखो इससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बहुत ज्यादा, एक तो इसके बारे में इसको अनुदान मिलने लग जाता है, प्रमोशन होने लग जाता है, इंटरनेशनल लेवल पे इसकी डिमांड बढ़ जाती है, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो ये भारत के लिए बहुत अच्छी बात है। तो ये कांगड़ा चाय को जो है जीआई टैग भौगोलिक संकेतक के तौर पे रखा गया है, ध्यान रखना है, ठीक है। और यहाँ पे काली और हरी दोनों चाय को उत्पादन किया जाता है बड़े स्तर पे, बहुत सारे जो है यहाँ पे लगे हुए हैं आपके प्लांट लगे हुए हैं, ठीक है। और बाकी भौगोलिक संकेतन को भारत सरकार के द्वारा तो पहले ही दे दिया गया था 2005 में। 2005 में कांगड़ा चाय को भौगोलिक संकेतक का दर्जा दे दिया गया था, जीआई टैग, ठीक है। जीआई टैग के बारे में पहले ही बता चुका हूं, लेकिन एक सेशन और लेकर के आऊंगा जीआई टैग का। देखो जीआई टैग क्या है, ऐसे उत्पाद जिनका एक तरीके से जहां पे ये मूल रूप से, जहां पे इनकी उत्पत्ति होती है, जहां पे भौगोलिक तौर पे इनकी उत्पत्ति होती है, वहां की पहचान बन जाते हैं ये उत्पाद, ठीक है। जहां पे इनकी, देखो ऐसे उत्पाद जिनका मूल स्थान वही है और इन उत्पादों की गुणवत्ता के कारण से उस स्थान का नाम हो जाता है, प्रतिष्ठा हो जाती है। तो जीआई टैग क्या है, जहां पे ये उत्पाद मूल रूप से डेवलप हुआ है, बना है, ठीक है। इसके बाद आपको जीआई टैग प्राप्त करने वाला भारत का पहला जो उत्पाद था वो था दार्जिलिंग चाय। दार्जिलिंग चाय पहला था जिसको भारत सरकार के द्वारा जीआई टैग दिया गया था, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। और यूरोपीय आयोग के द्वारा जो है कांगड़ा की चाय को जो है क्या किया गया है, ये दिया गया है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं, काफी ज्यादा हो गया। देखो चार टॉपिक आपके यहाँ पे हो गए, कौन कौन से टॉपिक हो गए एक बार देख लेते हैं। एक तो आपका सोलर वाला हो गया, भारत सबसे ज्यादा सोलर उत्पादन कर रहा है। दूसरे नंबर पे इंडिया जस्टिस रिपोर्ट हो गई, फिर हमारे फूमियो किशिदा साहब आए थे तो इनके बारे में चर्चा हो गई, और इसके बाद फिर कांगड़ा के चाय के बारे में चर्चा हो गई। आज के लिए इतना ही रखते हैं, ठीक है, पर्याप्त है, ठीक है। एक और देख लो चाय, एक और देख लो, एक current affairs और करा देता हूं, एक और लिख लो। ये यूनाइटेड नेशन है, यूनाइटेड नेशन की का एक आयोग है जिसको भारत को अभी उसका सदस्य बनाया गया, यूएन सांख्यिकी आयोग, यूएन सांख्यिकी आयोग, यूएन सांख्यिकी आयोग का भारत को सदस्य बनाया गया है, ठीक है, सदस्य बनाया गया। किसका? इसका एक संस्था है, ये नारकोटिक्स एंड एचआईवी कार्यक्रम के लिए बनाया गया है, नारकोटिक्स, नारकोटिक्स एंड एचआईवी कार्यक्रम, ठीक है, इनका जो बोर्ड है उस बोर्ड का सदस्य बना है भारत। तो यूएन सांख्यिकी आयोग के नारकोटिक्स एंड एचआईवी कार्यक्रम बोर्ड का सदस्य समन्वयक बोर्ड है जो इसका इसका बना है भारत। ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो अब ये मतलब अब आप सोच सकते हैं भारत को हर जगह पे सदस्य बनाया जा रहा है, हर जगह पे उसको, तो ये भारत की एक वैश्विक प्रतिष्ठा और भारत की बढ़ती हुई उपस्थिति को दिखाता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे। तो ये 6 अप्रैल 2023 को ये बनाया गया आपका, अभी हाल ही की खबर है, 6 अप्रैल 2023 को भारत को बनाया गया। ठीक है, यूएन सांख्यिकी आयोग के सदस्य के तौर पे भारत को रखा गया है। ध्यान रखिएगा, क्लियर है, स्पष्ट है, कोई दिक्कत तो नहीं है। और यहाँ पे भारत की सदस्यता चार साल की होगी, एक जनवरी 2024 से स्टार्ट होगी सदस्यता, चार वर्ष की सदस्यता है टोटल, एक जनवरी 2024 से स्टार्ट होगी सदस्यता। ठीक है, तो अभी घोषित कर दिया गया है अप्रैल में, लेकिन स्टार्ट होगी। अब ये पूरा काम क्या करती है, इसका काम होता है इस संस्था का जो सांख्यिकी आयोग है और उसका जो है नारकोटिक्स और एचआईवी बोर्ड पे है, तो ये जो मादक पदार्थ होते हैं, मादक पदार्थों के रोकथाम पर ये क्या करता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर निगरानी रखता है और इससे जुड़ी हुई जो संधियां होती हैं उनको लागू कराने का प्रयास करता है। ठीक है, और जो इसका एड्स कार्यक्रम है वो एचआईवी एड्स रोकथाम के लेकर के जो दिशा निर्देश है उन पे काम करता है। तो आपको पता है कि भारत गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रिसेंट दोनों के बीच में है। ठीक है, गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रिसेंट, ठीक है, ईरान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये तीन कंट्री तो हमारे पूरब में है। यहाँ पे है लाओस, ठीक है, थाईलैंड और म्यांमार। बीच में हम हैं, बीच में हमारा देश है भारत। तो इधर गोल्डन ट्रायंगल है और इधर गोल्डन क्रिसेंट है। इन जगहों, इन दोनों जगहों पे खूब अफीम उत्पादन होता है, खूब मादक पदार्थों का जो है तस्करी होती है। तो ऐसे में भारत का इस बोर्ड का सदस्य बनना बहुत बड़ी बात रखता है। तो मादक पदार्थ रोकथाम आयोग अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थ नियंत्रण संधियों को लागू करने का काम ये करेगा। और एच I V AIDS आपको पता है भारत में बड़ी संख्या में जो है इससे पीड़ित लोग हैं, तो इससे जुड़े हुए जो दिशा निर्देश है, कार्यक्रम है, उसमें भारत जो है अब अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका रखेगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपको शायद मजे की बात एक और बता दूं, इसमें भारत के साथ दक्षिण कोरिया, संयुक्त अरब अमीरात और चीन, ये तीनों देशों के द्वारा जो है प्रतिस्पर्धा कर रहे थे और उसमें भारत जो है जीता। ठीक है, चीन को भी अब हम टक्कर दे रहे हैं, कई जगहों पे चीन को भी हम पराजित कर देते हैं। ठीक है, तो भारत को जो है सबसे ज्यादा वोट मिले और भारत को इसका सदस्य बनाया गया। चलिए, तो ये आपको ध्यान रखना है और ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी आपकी, सांख्यिकी बोर्ड का भारत सदस्य बना है। ठीक है, चलिए, तो आज के लिए इतना ही रखेंगे। अब आज के लिए इतना ही रखेंगे।
किसमें अमित कुमार जी, कहाँ पे हेडिंग क्या डालना है? कांगड़ा टैग वाले को। एक तो ये आपको बस इसको लिख लेना है ये वाला कि भारत को जो है यूनाइटेड नेशन सांख्यिकी आयोग नारकोटिक ड्रग्स और यूएनएचआईवी कार्यक्रम का समन्वयक बोर्ड का सदस्य चुना गया। और इसमें कुछ नहीं डालना है, ये डालना है कि हिमाचल प्रदेश की जो कांगड़ा चाय है उसको यूरोपीय आयोग के द्वारा जीआई टैग प्रदान किया गया, भौगोलिक संरक्षित प्रदेश प्रदान किया, संरक्षित भौगोलिक संकेतक बनाया गया, संरक्षित भौगोलिक संकेतक, संरक्षित भौगोलिक संकेतक के तौर पे कांगड़ा की चाय को चुना गया यूरोपीय आयोग के द्वारा। बस ये लिख लेना है, बस इतना ही पर्याप्त है, और थोड़ा ना है उसमें दुनिया भर की बातें लिखोगे, कोई जरूरी नहीं है, सिर्फ इतना ही लिख लो, हिमाचल की कांगड़ा को यूरोपीय आयोग के द्वारा क्या किया गया, संरक्षित आपका भौगोलिक संकेतक दिया गया है, ठीक है, पीजीआई दिया गया है, बस इनफ है, याद रखना। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी रट डालो जितना अभी तक करा दिया, इतना करंट रट डालो, करंट आपका यहाँ से नहीं छूटेगा, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से पढ़ते रहो, खूब मेहनत करते रहो, जितना बताते जाएं उसको रटते जाओ, याद करते जाओ, रिवीजन करते जाओ, क्लास में ही चीज़ों को क्लियर भी बहुत सारी चीज़ें आपकी हो जाती होंगी, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सभी का। अपना ध्यान रखिए, खूब पढ़ाई करिए, खूब मेहनत।